हेलो गाइज़, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी jio के दो सौ निन्यानवे रुपये के रिचार्ज के बारे में। तो इसके लिए मैं चलती हूँ माई jio ऐप पे। मैं माई jio ऐप पे आ चुकी हूँ। आप यहाँ पे मेरा पोस्ट पेड अकाउंट देख सकते हैं। तो गाइज़ मैं फटाफट चलती हूँ अपने प्रीपेड अकाउंट पे। मैं अपने jio prepaid अकाउंट पे आ गई हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है प्रीपेड और मेरा नंबर शो कर रहा है। यहाँ पे हमें शो कर रहा है plan expired, no active plan. आप देख सकते हैं मेरा प्लान expired है। recharge plan देखने के लिए मैं व्यू ऑल पे क्लिक करती हूँ। आप यहाँ पे popular plan, entertainment plan, annual plans, data packs और भी बहुत सारे प्लान देख सकते हैं। गाइस दो सौ निन्यानवे रुपये वाले रिचार्ज के लिए हमें चलना है पॉपुलर प्लान्स पे। तो गाइस आप देख सकते हैं मैं पॉपुलर प्लान्स पे आ गई हूँ। हमें स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं two G B per day plan, मैं इस पे क्लिक करती हूँ। गाइस अब यहाँ पे आप two G B per day plan देख सकते हैं। गाइस यहाँ पे हमारे पास बाईस प्लान्स हैं टू जी बी पर डे वाले। तो हमें स्क्रॉल करके सबसे नीचे जाना है। गाइस यहाँ पे आप दो सौ निन्यानवे रुपये का प्लान देख सकते हैं। तो मैं व्यू डिटेल्स पे क्लिक करती हूँ। यहाँ पे आप प्लान की डिटेल्स देख सकते हैं। गाइस इसमें आपको छप्पन जी बी डेटा मिलता है, टू जी बी पर डे के हिसाब से मिलता है, Unlimited इसमें कॉलिंग मिलती है आपको, और आपको मिलता है hundred S M S per day. इसके अलावा आपको JioTV, JioCinema, JioCloud का Subscription मिलता है। और गाइज़ इस पैक की वैलिडिटी है अट्ठाईस दिन की। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्लान है ये। तो रिचार्ज करने के लिए मैं पे रुपीज़ टू नाइन्टी नाइन पे क्लिक करती हूँ। अब हम पेमेंट पेज पे आ चुके हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास पेमेंट करने के लिए मल्टीपल ऑप्शंस हैं, जैसे यूपीआई में फ़ोन पे, पेटीएम, आई मोबाइल पे। इसके अलावा हमारे पास और भी ऑप्शंस हैं, जैसे कि क्रेडिट, डेबिट, एटीएम कार्ड और क्रेडिट पे, और उसके बाद है नेट बैंकिंग, फिर उसके बाद है wallets, pay with rewards, pay later का भी ऑप्शन है। तो आप अपने सुविधा अनुसार किसी भी मेथड से पेमेंट कर सकते हैं। गाइज़ मुझे क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है तो मैं क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करती हूँ।
यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड नंबर एंटर करना है, उसके बाद एक्सपायरी डेट एंटर करना है, उसके बाद सीवीवी कोड एंटर करना है, उसके बाद आपको name on the card enter करना है, उसके बाद आपको ऐड कार्ड एंड पे पे क्लिक कर देना है। मैंने सारी डिटेल्स एंटर कर दी है। अब मैं ऐड कार्ड एंड पे पे क्लिक करती हूँ। मुझे अपना कार्ड नंबर नहीं सेव करना है तो मैं इसकी फॉर now पे क्लिक करती हूँ। अब हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हमें एंटर करके कंफर्म एंड पे पे क्लिक करना है। मैंने ओटीपी एंटर कर दिया। अब मैं कंफर्म एंड पे पे क्लिक करती हूँ। गाइज़ यहाँ पे अब हमें शो कर रहा है recharge of rupees two ninety nine is successful, मतलब हमने सक्सेसफुली दो सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज कर दिया है। उसके नीचे डेट एंड टाइम शो कर रहा है। इसके अलावा हमें और भी बाकी डिटेल्स दिखा रहा है। तो अब मैं डन पे क्लिक करती हूँ। गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लान अपडेट हो गया है और दो सौ निन्यानवे रुपये वाला प्लान शो भी कर रहा है। तो गाइज़ ये था हमारा पूरा वीडियो, हम दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज कैसे कर सकते हैं। तो गाइज़ इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching, thank you.